हम जब भी Hindi सिनेमा और साउथ सिनेमा की बात करते हैं तो एक पॉइंट ऐसा जरूर फील होता है जहां लगता था कि साउथ सिनेमा का एक बड़ा पार्ट केवल एक्शन, हीरो का स्वैग और उसकी धांसू एंट्री को दिखाने में खर्च कर दिया जाता है। वहीं Hindi सिनेमा में थोड़ा मिश्रण देखने को मिलता है, यानी लगभग हर थीम पर फिल्में बनती हैं। लेकिन ये कंपैरिजन हम पिछले कुछ महीनों में रिलीज्ड साउथ फिल्मों से करते हैं, जैसे पुष्पा, KGF, RRR। हालांकि इन फिल्म्स में भी इमोशनल एंगल देखा गया है, but main focus action scenes पर रहा है। लेकिन अगर हम साउथ मूवीज का इतिहास उठाकर देखें तो यहां भी इमोशनल से लेकर कॉमेडी और थ्रिलर फिल्मों का बोलबाला रहा है और उस वक्त भी वो इन थीम्स पर Hindi सिनेमा से अच्छा काम करते थे। अब अगर आज की बात करें तो जब 777 चार्ली जैसी फिल्मों के ट्रेलर को देखते हैं तो फील होता है कि नहीं यार, साउथ सिनेमा सिर्फ एक्शन से ही धड़कनें तेज करने का काम नहीं करती, बल्कि जब ये रुलाने पर आ जाए, जब ये हंसाने पर आ जाए, जब ये इमोशंस दिखाने पर आ जाए तो भी इनका काम सराहनीय रहता है। ऐसा ही कुछ देखने को मिला है 777 चार्ली के इस ट्रेलर में, जिसका अब हम रिव्यू करेंगे। 37 साल पहले जब जैकी श्रॉफ और एक कुत्ते की दोस्ती को पर्दे पर उतारा गया था तो फिल्म देखकर हर किसी की आंखें नम हो गई थी। एक कुत्ते और इंसान के बीच की ऐसी दोस्ती दिखाई गई थी फिल्म में जिसे देखकर हर कोई रो पड़ा था। वैसी कुछ फीलिंग एक बार फिर 777 चार्ली को देखकर आने लगी है। एनिमल और हीरो के बीच की दोस्ती पर बनी फिल्मों की बात करें तो इस सब्जेक्ट पर Bollywood में कुछ बहुत अच्छी फिल्में बनी हैं। फॉर एग्जाम्पल हाथी मेरा साथी, जो आज भी एक कल्ट फिल्म के रूप में देखी जाती है। लेकिन पिछले काफी समय से इस पर फिल्में बननी बंद हो गई हैं। कुछ समय पहले अक्षय कुमार के साथ एंटरटेनमेंट नाम की एक फिल्म जरूर आई थी, लेकिन वो फिल्म इमोशनली वैसा इंपैक्ट नहीं डाल पाई। हालांकि कॉमेडी नजरिए से फिल्म ठीक थी। 777 चार्ली के ट्रेलर का लास्ट सीन देखें, जहां Rakshit Shetty कहते हैं कि चार्ली कितना प्यार करते हो मुझसे। वो सीन अपने आप में एक फिल्म है जिसमें एक्टिंग को लेकर टेक्निकल नजरिए से और इवन बीजीएम पर घंटों चर्चा की जा सकती है। इस सीन में एडिटिंग की भी तारीफ बनती है। ट्रेलर में जहां कम समय में बहुत कुछ दिखाने की होड़ लगी रहती है, ऐसे में एक सीन पर डायलॉग से पहले पॉज मुद्रा में इतना समय देना एक बेहतरीन एडिटर ही कर सकता है, जिसे ऑडियंस के इमोशंस से खेलने की कला आती हो। इस सीन को Rakshit Shetty के डायलॉग से भी शुरू किया जा सकता था, लेकिन नहीं, डायलॉग से पहले कम से कम 5 सेकंड का वीडियो सेम फ्रेम में रखा गया। उसके बाद Rakshit Shetty कहते हैं, चार्ली कितना प्यार करते हो मुझसे। इस 5 सेकंड में Rakshit Shetty का चार्ली के प्रति जो प्यार, जो दुलार, जो इमोशंस है, उसे उनके चेहरे पर दिखाया गया है। यानी 5 सेकंड के इस सीन में इतना इमोशंस भरा गया है कि ये ट्रेलर का बेस्ट सीन फील होता है। इस डायलॉग को बोलते वक्त बीजीएम को साइलेंट रखा गया है, क्योंकि इसके बाद चार्ली का रिएक्शन इस सीन का इंपॉर्टेंट पार्ट था और एक खूबसूरत बीजीएम की जरूरत उस वक्त थी जब चार्ली उठकर उसके पास आता, और यही दिखाया भी गया है। हालांकि बीजीएम के नाम पर एक बच्ची की आवाज में कुछ गुनगुनाया गया है जो बहुत इफेक्टिव लगता है। जिस तरीके से चार्ली रक्षित को आकर लिपट जाता है वो कमाल है। हालांकि ये तो चार्ली के ट्रेनर की करामात है, लेकिन इस जगह पे अगर रक्षित के फेस एक्सप्रेशन को देखें तो I must say कि ये एक्सप्रेशन फेस पर तभी आ सकते हैं जब वाकई में कलाकार डॉग के साथ उस दोस्ती को, उस इमोशनल जुड़ाव को फील करे। ये एक्सप्रेशंस एक्टिंग करने से नहीं आ सकते। फिल्म में रक्षित का रफ लुक इस किरदार को रियलिटी के करीब रखता है, और क्योंकि यह फिल्म कुछ रियल इंसिडेंट से इंस्पायर्ड भी है तो ऐसे में डायरेक्टर का हीरो को इस तरह का लुक देना कहीं ना कहीं रियल कैरेक्टर से प्रेरित रहा होगा। फिल्म में एक और बहुत इंपॉर्टेंट किरदार है जिसे निभाया है Raj B Shetty ने, जो कि न केवल एक डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और राइटर है बल्कि एक जबरदस्त अभिनेता भी हैं। इनके अभिनय की क्षमता देखनी है तो निश्चित तौर पर आपको इनकी फिल्म गरुड़ा गमना वृषभा देखनी ही चाहिए। इस फिल्म को देखकर आपको इनकी एक्टिंग का रेंज पता चलेगा, तो निश्चित तौर पर फिल्म में उनका होना एक प्लस पॉइंट रहेगा। लीड कैरेक्टर को समझने के लिए भी ट्रेलर में कुछ समय लिया गया है, यानी वो क्या करता है, किस तरह की लाइफ जीता है, पड़ोसी उसके बारे में क्या सोचते हैं। और चार्ली की एंट्री से पहले एक आवाज सुनने को मिलती है कि इसे तो कोई कुत्ता भी नहीं पूछने वाला, और जस्ट उसके बाद चार्ली की एंट्री। हालांकि फिल्म की जो कहानी है वो वैसी ही लग रही है जैसे नॉर्मली एक फिल्म की होती है, जहां हीरो पहले किसी को पसंद नहीं करता, वो फिर कोई बच्चा हो, कोई जानवर हो या कोई लड़की हो, दोनों के बीच तकरार और फिर किसी एक इंसिडेंट के कारण दोनों के बीच गहरा प्यार। ये एक फॉर्मूला है फिल्मों का जो यहां भी देखने को मिला है। हीरो पहले कुत्ते से परेशान रहता है और फिर जब उसे हॉस्पिटल में एडमिट कराया जाता है तब उसे कुत्ते का उसके प्रति लगाव दिखता है और फिर सब अच्छा होने लगता है। एंड ऑफकोर्स क्लाइमैक्स में कुछ ऐसा घटता है जहां हीरो की प्रायोरिटी उस कुत्ते को बचाना रहती है और यहां ढेर सारा इमोशनल ड्रामा फिल्म को इमोशनल बनाती है। ये आम कंसेप्ट है, लेकिन ट्रेलर देखकर ऐसा फील हो रहा है कि जिस प्रकार से इस कहानी का ट्रीटमेंट हुआ है वो निसंदेह ऑडियंस को फिल्म से जोड़ने में कामयाब रहेगी। फिल्म की शूटिंग मैसूर के अलावा कुछ साउथ के इलाकों में हुई है। इसके अलावा फिल्म का एक बड़ा पार्ट हिमाचल प्रदेश और कश्मीर में भी शूट हुआ है। फिल्म बीच बीच में कई कारणों से रुकती रही है और अब फाइनली ये रिलीज के लिए रेडी है। तो दोस्तों वेट कीजिए 10 जून का, जब ये फिल्म थिएटर में रिलीज होगी। Have a nice day.